इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर हमें आपके Paytm पर इस तरीके से दिखाई देता है Invalid Card डिटेल्स, तो बेसिकली क्या इशू रहता है इसमें, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो वो वीडियो को देखिए आप और इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। यहाँ पर हम हैं और आपका अगर इस तरीके से डेबिट कार्ड होता है, ठीक है, तो आपको क्या करना है यहाँ पर देखिए, अब ऑप्शन आपको कई सारे मिलते हैं। पहले मैं देख लेता हूँ ब्लैक होगी यहाँ से स्क्रीन या नहीं। यहाँ से जो हमारी दिख रही होगी आपको ये, ठीक है, पूरी स्क्रीन दिख रही होगी। तो यहाँ पर आपको सिक्स डिजिट यूपीआई पिन जो है उसको चेंज करने के लिए या सेट करने के लिए ये आपको दिखाई दे जाता है, ठीक है। यहाँ पर I remember my old UPI pin, तो डायरेक्टली ये यहाँ से चला जाता है। अब यहाँ पर आपको पिन नहीं पता है तो ये ऑप्शन आता है। अब यहाँ पर कार्ड होता है आपका, एक्सिस का हो या किसी का भी हो, तो कार्ड के जो पीछे के सिक्स डिजिट रहते हैं, ठीक है, वो यहाँ पर आपको डालने होते हैं, ठीक है, सिक्स डिजिट। उसके बाद यहाँ पर एक्सपायरी वैलिडिटी, ठीक है, यहाँ पर एक तो आपकी वैलिडिटी होती है, ठीक है, एक्सपायरी मतलब कि कब तक है, तो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लेते हैं मंथ के हिसाब से। ये पहला मंथ हो गया और ये आपका ईयर हो गया, ठीक है, ये टू वन ईयर टू थ्री ईयर इस तरीके से सेट हो गए हैं। तो आपको इस तरीके से लगाना है ईयर, आप कभी कभी हो आपका ये आपके कार्ड पर ये मिल जाएगा। प्रोसीड करते हैं और आपकी डिटेल इस तरीके से सही होती है, ओटीपी आता है, आप चेंज कर सकते हैं उसके बाद अपना आ, जो है नंबर। अगर लेकिन यहीं पर आपकी मिस्टेक होगी तो आपको इसी तरीके से एरर दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आपको सही से डालने हैं आपकी सारी चीज़ें, अगर गलत कर देते हैं तो आपको इस तरीके से प्रॉब्लम आएगी। आपको कार्ड पर ये जो है सारी डिटेल्स मिल जाती हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आपका लगा हुआ होगा इससे तो आपको ईजीली आपका प्रोसेस हो जाएगा। जो लगा हुआ हो इस कार्ड से, यूपीआई जो हो आपका इसी कार्ड से हो तो वो लगाइएगा, अदरवाइज़ कोई और से लगाते हैं तो वो दिक्कत करेगा, इनवैलिड कार्ड्स दिखाएगा। तो ये प्रोसेस रहता है इसका सिंपल सा। अगर यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।